आज की जो वीडियो है ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं जो ये चीज़ें जानना चाहती हैं कि pregnancy के दौरान जो उनके unwanted हेयर्स हैं, यानी कि अनचाहे बाल, यानी कि कह सकते हैं कि आप जिस हिस्से से यूरिन पास करती है उस हिस्से के जो हेयर्स हैं वो उसे रिमूव करना चाहती हैं। ऑब्वियस सी बात है, हाइजीन पर्पस से खुद को नीट एंड क्लीन करने के लिए, तो वो किस हिसाब से कैसे बालों को हटाए। और दूसरा बात ये भी साथ साथ में मेरी कुछ सब्सक्राइबर के इस तरीके के भी कमेंट्स आते हैं कि जिनकी जो डिलीवरी है वो जल्द से जल्द होने वाली है, pregnancy का जो है आठवां और नौवां महीना चल रहा है, इस केस में वो अपने बाल को कैसे रिमूव करें। क्योंकि बालों को रिमूव करने का मोस्टली चार तरीके होते हैं। पहला तरीका हम बालों को ट्रिम करें, दूसरा तरीका हम बालों को रेजर से हटाएं, तीसरा तरीका हम क्रीम, किसी भी क्रीम को यूज करके अप्लाई करके बालों को हटाएं, और लास्ट और चौथा तरीका जो थोड़ा सा पेनफुल माना जाता है वो है वैक्स के थ्रू। किस हिसाब से हम बालों को हटाएं, क्योंकि pregnancy के दौरान हम सभी को ऑलरेडी ये पता है कि जो स्किन होता है प्रेग्नेंट लेडी का वो काफ़ी सेंसिटिव हो जाता है। तो इस दौरान किस हिसाब से कैसे चलना है, एक से तीन महीने के बीच क्या करना है हेयर का, तीन से छः महीने के बीच unwanted हेयर्स का क्या करना है, छः से नौ महीने के बीच, और बहुत जल्द जब आपकी डिलीवरी होने वाली है तब क्या करना है। इस केस में मैं मेरा कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगी, मेरी कुछ सब्सक्राइबर ने किस तरीके के प्रॉब्लम्स को फेस किया और किस हिसाब से उन्होंने अपना क्लीन कराया और खुद किया या किसी से करवाया, इस बारे में भी बात की जाएगी। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो यहाँ हम बात करते हैं बालों को हटाने की। ये बहुत ही कॉमन सी बात है और आपको अपने बाल हटाने ही चाहिए। अगर मैं मेथड की बात करूँ तो आप एक से लेकर छः महीने के बीच चाहे तो आ, कह सकते हैं कि रेजर से भी हटा सकती हैं या बालों को ट्रिम कर सकती हैं, कट कर सकती हैं। ये दोनों ही मेथड आपके हाथ में रहता है। ये सारी चीज़ें मैं मोस्टली क्रीम लगाने से इसलिए मना करती हूँ क्योंकि pregnancy के दौरान जिस हिस्से से आप यूरिन पास करती हैं वहाँ से बहुत नज़दीक आपका बच्चा होता है, तो इस केस में थोड़ा सा डर लगता है कि बच्चे तक कोई केमिकल नहीं पहुँचे। ये तो बात हो गई। और दूसरी बात वैक्स, वैक्स इतना ज़्यादा पेनफुल होता है। एक तो हम लोग pregnancy के अंदर ऑलरेडी परेशान होते हैं, इतने सारे दर्द का सामना करते हैं, हमारा जो स्किन होता है वो काफ़ी सेंसिटिव हुआ रहता है, उसमें हमेशा खुजली सा, ड्राइनेस सब भरा पड़ा रहता है। बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस के कारण इन सारी चीज़ों को हम फेस करते हैं। इस केस में क्या है कि वैक्स तो बिल्कुल भी नहीं करवाना चाहिए। तो एक से छः महीने तक आप बालों को ट्रिम कीजिए। अगर आप रेजर यूज करने में अगर आप कह सकते हैं कि खुद कंफर्टेबल है तो आप वो भी कीजिए। अब हम बात करते हैं छः से नौ महीने के बीच। छः से नौ महीने के बीच मेरी कुछ सब्सक्राइबर इस तरीके का बताती है कि वो किसी ने अपने हस्बैंड से क्लीन करवा लिया, किसी ने क्रीम का इस्तेमाल कर लिया।
तो देखिए, क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन हम इस क्रीम को इस हिसाब से बचाएं कि लास्ट टाइम में यूज़ करें, क्योंकि आपको pregnancy के अंदर बार-बार क्रीम यूज़ करना उस हिस्से पे थोड़ा सा ठीक नहीं माना जाता। हालांकि डॉक्टर्स ने कभी कुछ कहा नहीं, लेकिन बट मैंने कुछ पर्सनली इस तरीके का महसूस किया था। उसकी स्मेल काफ़ी स्ट्रॉन्ग आने लगती है, थोड़ा सा डर लगता है, केमिकल हार्ड सा होता है जो हमारे बालों को तुरंत पाँच या दो मिनट के अंदर हटा देता है। इस केस में मैं भी थोड़ा सा मना करती हूँ, मेरी कुछ सब्सक्राइबर है वो भी अवॉइड करती है। लेकिन क्या है कि अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है, आप सोच रही हैं कि उस बालों को हटाने की, तो ऑब्वियस सी बात है आप खुद क्रीम लगाकर हटाइए, चाहे रेजर यूज़ कीजिए, अपने हस्बैंड से करवाइए, जिस हिसाब से आपको पॉसिबल होता है, जिस हिसाब से आप कंफर्टेबल हैं उस हिसाब से कीजिए। और दूसरे पॉइंट पे अगर मैं बात करूँ, अगर आप चाहती हैं सातवें आठवें नौवें महीने में पेट बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो आप खुद से नहीं क्लीन कर पा रही है, ना ट्रिम कर पा रही है, ना क्रीम यूज़ कर पा रही है, ना रेजर यूज़ कर पा रही है, इस केस में आप क्या कीजिए, अगर नहीं हो पा रहा है आपसे तो आप मत क्लीन कीजिए, क्योंकि जब आप हॉस्पिटल जाती हैं तो वहाँ भी जो नर्सेज होती हैं डिलीवरी से पहले आपके इस हिस्से को पूरे रेजर से या क्रीम के थ्रू, हर अलग-अलग, मोस्टली मैंने रेजर से ही सुना है, वो क्लीन कर दिया जाता है। एक बार जब आपको पूरी तरीके से क्लीन किया जाता है तभी जाकर आपकी हाइजेनिक डिलीवरी कराई जाती है। I think guys इस वीडियो के अंदर मैंने सारी बातों को बता दिया, कुछ एक्सपीरियंस को बताया, अपने कुछ सब्सक्राइबर के एक्सपीरियंस को बताया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकती हैं। Thanks for watching. मिलती हूँ मैं आप सबसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.